हमारा संकल्प बैच 2026 ग्यारह हजार नौ सौ निन्यानवे में है, टाइटन 2026 भी ग्यारह हजार नौ सौ निन्यानवे में है, सृजन 2025 ग्यारह हजार आठ सौ में है, प्रहार 2025 पर भारी बम्पर है सात हजार नौ सौ निन्यानवे में, UPSC ऑप्शनल 2025 आठ हजार नौ सौ निन्यानवे में है और UPSC प्रारंभ 2027 चौंतीस हजार नौ सौ निन्यानवे में है। इनसे जुड़िए और अपनी पढ़ाई लिखाई की प्रक्रिया को आगे बढ़ाइए और हम अपने संभव सीरीज को आगे बढ़ाते हैं। तो अभिवादन स्वीकार करें लोकेश त्रिपाठी की तरफ से और आइए संभव सीरीज को आगे बढ़ाते हैं। और संभव सीरीज में आज हमारा टॉपिक है जिसे हम कहते हैं fiscal policy, राजकोषीय नीति। टॉपिक का नाम से ही टॉपिक का अर्थ समझ में आ जाएगा। टॉपिक है राजकोषीय नीति, राजकोषीय नीति, fiscal policy. यह जो राजकोषीय नीति है, अगर हम कहें कि इस चैप्टर में पढ़ना क्या है, तो राजकोषीय शब्द दो शब्दों से मिलकर बना है। एक शब्द है राज और एक शब्द है कोष। राज मतलब सरकार, कहते हैं ना राजकाज की बात हो रही है, राज मतलब सरकार, कोष मतलब खजाना। हिंदी में कहें तो कोष मतलब क्या होता है? खजाना, फंड, जहां रुपया पैसा रखा जाता है। और नीति स्पष्ट है, अर्थात इस चैप्टर में जो हमारे राज का खजाना है, हमारी सरकारों का खजाना है, अर्थात हमारी सरकारें पैसा लाती कहां से हैं, पैसे को खर्च कहां करती हैं, इनसे संबंधित जो नीतियां होती हैं उन्हीं नीतियों का हम अध्ययन करेंगे। राजकोषीय नीतियों में हम अध्ययन इस बात का करेंगे कि सरकारें धन जुटाती कहां से हैं और उस धन को खर्च कैसे करती हैं। यानी धन जुटाने की प्रक्रिया को भी हम जानेंगे और धन खर्च कैसे किया जाता है, कहां कहां खर्च किया जाता है, इसके बारे में भी जानेंगे। हम ये जानेंगे कि सरकारों ने पैसा कैसे और कितना जुटाया है, यानी धन कैसे जुटाया है और कितना जुटाया है। साथ साथ ये भी जानेंगे कि जो धन जुटाया है, जो पैसा जुटाया है, उसको कैसे और कितना खर्च किया गया है। यानी जुटाने और खर्च करने की दोनों प्रक्रियाओं को हम जानेंगे, समझेंगे। अगर बात खजाने की हो रही है, राजकोष की हो रही है, यानी पैसा आता भी होगा, पैसा जाता भी होगा। अगर हम राजकोष की बात करें, ठीक, इस राजकोष की बात करें तो थोड़ा मैं इसको सरल और सहज बनाता हूं, और इसीलिए तो हम जाने जाते हैं, हमारे विद्यार्थी कहते हैं, अभी बड़ा अच्छा लगा, पिछली क्लास का मैं कमेंट देख रहा था, एक विद्यार्थी ने मेरे लिखा था कि हमारे गुरुजी ने इकोनॉमी जैसे कठिन विषय को हलवा बना दिया, तो मैं खूब हंसा। मतलब कितने क्रिएटिव विद्यार्थी हैं, मैंने सोचा भी नहीं था अच्छा इकोनॉमी भी हलवा बन सकती है। तो उस दिन मैंने हलवा बना के खाया। हमने कहा मेरे विद्यार्थियों के लिए इकोनॉमी हलवा बन गई तो मैं असली वाला हलवा बना करके खा लेता हूं। तो हमारे विद्यार्थियों का ये प्रेम, हमारे विद्यार्थियों का ये सम्मान हमें हमेशा प्रेरित करता है कि हम खूब काम करें इकोनॉमी पर और आपके लिए बेहतर इकोनॉमी का ज्ञान और इकोनॉमी की समझ लेकर के आए। इस सीरीज में आप लोग जो मुझे प्यार दे रहे हैं, जो सम्मान दे रहे हैं, मैं कुछ भी कर लूं, कुछ भी कर लूं, इस प्यार और सम्मान का सौवां हिस्सा भी आप चुका नहीं सकता। आपने इतना प्यार दिया, आपने इतना सम्मान दिया इस सीरीज में कि मैं जीवन भर के लिए आपका ऋणी हो गया, आपका कर्जदार हो गया। मैं ये वादा तो नहीं कर सकता कि ये कर चुकाऊंगा, कर्ज इतना बड़ा है कि मैं चुका भी नहीं सकता। और सच है कि थोड़ा ऋणी मैं रहना भी चाहता हूं हमेशा अपने विद्यार्थियों का। थोड़ा सा ऋणी मैं हमेशा रहना चाहता हूं, मेरे विद्यार्थियों का ऋण हमेशा चढ़ा रहे मुझ पर। ये ऋण ही प्रेरणा देगा अपने विद्यार्थियों के लिए जीने का। तो आइए इस राजकोष को भी हलवा बना देते हैं, इस राजकोषीय नीतियों को भी हलवा बना देते हैं। तो आज हम पढ़ेंगे हलवा वाली राजकोषीय नीति। तो अगर हम राजकोष की बात करें तो इस राजकोष को दो अकाउंट में बांटा जाता है। एक को कहते हैं राजस्व खाता, अब मैं अपने तरीके से आपको समझा रहा हूं, और दूसरे को कहते हैं ठीक पूंजीगत खाता, पूंजीगत खाता, पूंजीगत खाता, ठीक। रेवेन्यू अकाउंट और capital account, revenue, revenue account और कैपिटल अकाउंट, कैपिटल अकाउंट, राजस्व खाता और पूंजीगत खाता, रेवेन्यू अकाउंट और कैपिटल अकाउंट। यानी राजकोष को दो अकाउंट में हमने बांट दिया, एक हो गया रेवेन्यू अकाउंट और दूसरा हो गया कैपिटल अकाउंट। अगर हम एक एक की बात कर लें, पहले रेवेन्यू अकाउंट की बात कर लें, फिर कैपिटल अकाउंट की बात कर लें। तो अगर हम रेवेन्यू अकाउंट की बात करें, अगर हम रेवेन्यू अकाउंट की बात राजस्व खाता की बात। इसमें देखना होगा कि इस खाते में पैसा आता कहां से है और पैसा खर्च कहां होता है। तो इस खाते में जो पैसा आता है, सरकार के पास जो पैसा आता है उसे कहते हैं प्राप्तियां, रिसिप्ट्स। तो इस खाते में जो पैसा आएगा उसे हम क्या कह देंगे? राजस्व प्राप्तियां। क्या कह देंगे? राजस्व प्राप्तियां। और इस खाते से जो पैसा खर्च होगा उसे हम क्या कह देंगे? राजस्व व्यय, यानी राजस्व प्राप्तियां। पहले जानेंगे कि राजस्व प्राप्तियां कहां से होती है, फिर राजस्व व्यय कहां से होता है। ठीक वैसे ही जो पूंजीगत खाता है, जो पूंजीगत खाता है, कैपिटल अकाउंट है, इस पूंजीगत खाते में भी हम दो चीजें जानेंगे। एक पूंजीगत प्राप्तियां, पूंजीगत प्राप्तियां अर्थात पूंजीगत खाते में पैसा कहां से आता है, और दूसरा जानेंगे पूंजीगत व्यय, दूसरा जानेंगे पूंजीगत व्यय अर्थात इस पूंजीगत खाते में पैसा कहां खर्च होता है, कैपिटल रिसिप्ट्स और कैपिटल एक्सपेंडिचर। कुल मिला जुला कर करके बात यूं कह लिया जाए कि अगर हम राजकोष की बात करें, राजकोष की बात करें तो ये बन गया राजस्व खाता, ये बन गया राजस्व खाता, और ये बन गया पूंजीगत खाता, ये बन गया पूंजीगत खाता। अब इस राजस्व खाते के दो भाग, ठीक, राजस्व प्राप्तियां, राजस्व प्राप्तियां, ठीक, और दूसरा राजस्व व्यय, राजस्व व्यय, ठीक। पूंजीगत खाते की अगर बात करें तो एक बन गया पूंजीगत प्राप्तियां, प्राप्तियां, और दूसरा बन गया पूंजीगत व्यय, दूसरा बन गया पूंजीगत व्यय। यही है राजकोष का हिसाब किताब। यानी राजकोष का हिसाब किताब करना है तो पहले राजस्व खाते का हिसाब किताब करें, राजस्व प्राप्तियों का हिसाब किताब करें, फिर आज फिर राजस्व व्यय का हिसाब किताब करें, फिर पूंजीगत प्राप्तियों का हिसाब किताब करें, फिर पूंजीगत व्यय का हिसाब किताब करें। कहानी बस इतनी सी बात है। तो आइए एक एक की बात करते हैं। पहले हम बात करते हैं राजस्व प्राप्तियों की, फिर बात करेंगे राजस्व व्यय की। तो पहले हम बात करते हैं राजस्व प्राप्तियां, राजस्व प्राप्तियां।
ठीक, राजस्व प्राप्तियां याद रखिएगा, दो प्रकार की प्राप्तियां राजस्व प्राप्तियों में रखी जाती है, यानी दो स्रोत से जो पैसा आता है उसे राजस्व प्राप्तियों में रखते हैं। एक टैक्स से आया पैसा, टैक्स से आया पैसा, जो टैक्स से पैसा आता है, ठीक। अब टैक्स में दोनों tax, direct tax, direct tax हमने आपको समझाया था, और इनडायरेक्ट टैक्स भी समझा चुका हूं जिसे हमने डीएसटी कहा था, इनडायरेक्ट टैक्स। तो दोनों प्र-, प्रकार के कर से जो भी पैसा आता है उसे किसमें रखते हैं? राजस्व प्राप्तियों में रखते हैं। दोनों प्रकार के कर से जो पैसा आता है उसे किसमें रखते हैं? राजस्व प्राप्तियों में रखते हैं। और एक होता है, यानी राजस्व प्राप्तियों में एक प्राप्तियां क्या है? टैक्स से आया पैसा। और दूसरी प्राप्तियां क्या है? Non tax revenue, non tax revenue, इसे कहते हैं गैर कर राजस्व, गैर कर राजस्व। ठीक, इसकी परिभाषा यह दी जाती है कि राजस्व खाते में, पूरा नहीं, राजस्व खाते में, या यूं कहिए कि राजस्व प्राप्तियों में टैक्स के अलावा जो पैसा आता है उसे गैर कर राजस्व कहते हैं। राजस्व प्राप्तियों में टैक्स के अलावा जो पैसा आता है उसे गैर कर राजस्व कहते हैं। फिर से सुनिए, राज सरकार की राजस्व प्राप्तियों में टैक्स के अलावा जो प्राप्तियां होती हैं, टैक्स के अलावा जो पैसा आता है उसे गैर कर राजस्व कहते हैं, नॉन टैक्स रेवेन्यू कहते हैं। सरकार बताती है कि किस किस स्रोत से प्राप्त हुआ पैसा, जो सरकार को डायरेक्ट टैक्स से पैसा प्राप्त होगा वो कह देगी टैक्स से आया है, जो सरकार को नॉन इनडायरेक्ट टैक्स से पैसा प्राप्त होगा वो कह देगी टैक्स से आया है। इस डायरेक्ट टैक्स और इनडायरेक्ट टैक्स के अलावा, अर्थात टैक्स के अलावा अन्य जो भी प्राप्तियां होंगी राजस्व प्राप्तियों में, उसे क्या कह देंगे? गैर कर राजस्व। सरकार एक लिस्ट देती है और कहती है कि इन इन स्रोतों से प्राप्त जो पैसा है उसे हम गैर कर राजस्व में शामिल करते हैं। तो आइए देखते हैं नॉन टैक्स रेवेन्यू में कौन कौन सा पैसा शामिल होता है। यही हमने दिखा दिया है, ठीक, कि कर राजस्व में डायरेक्ट टैक्स और indirect tax, non tax revenue यानी गैर कर राजस्व में टैक्स के अतिरिक्त अन्य स्रोतों से मिलने वाले राजस्व को नॉन टैक्स रेवेन्यू कहते हैं। अब इसमें क्या-क्या शामिल होता है, यानी किस-किस पैसे को हम नॉन टैक्स रेवेन्यू में शामिल करते हैं। याद रखिएगा, सरकार द्वारा दिए गए सभी कर्ज पर मिलने वाला ब्याज। सरकारें कर्ज भी देती हैं, देश के बाहर भी कर्ज देती हैं, देश के भीतर भी कर्ज देती हैं। कर्ज क्या होता है कि जैसे मान लो 2025 में कर्जा दे दिया गया है, और वह कर्ज, मान लीजिए 2025 में सरकार ने 1000 करोड़ कर्जा दे दिया और 10 साल के लिए दिया, वो कर्जा आएगा 2030 में। तो कर्जे का सिस्टम क्या होता है कि जो 1000 करोड़ मूलधन दिया गया है, जिस जितने समय के लिए दिया गया है उतने समय बाद मिलेगा। यानी 2030 में अगर एक दो, 2020 में 1000 करोड़ दिया गया है और उसको आना है 2030 में, तो वो 1000 करोड़ का मूलधन आएगा 2030 में। लेकिन उस पर ब्याज हर साल मिलता है। मूलधन की वापसी तो तब होती है जब टाइम पूरा होता है, लेकिन ब्याज हर वर्ष मिलता है। हर वर्ष सरकारों को जो ब्याज मिलता है उस पैसे को सरकारें अपने नॉन टैक्स रेवेन्यू में दिखाती हैं। यानी गैर कर राजस्व में सरकार द्वारा दिए गए सभी कर्ज पर मिलने वाले ब्याज को शामिल किया जाता है। तो सरकार ने जितना कर्ज बांटा है उस पर जो जो भी ब्याज रहता है उन सभी ब्याज को किसमें शामिल करते हैं? उन सभी ब्याज को शामिल करते हैं गैर कर राजस्व में, नॉन टैक्स रेवेन्यू में। समझ में आ गई बात? तो नॉन टैक्स रेवेन्यू में पहला पैसा कौन है? जो सरकारों ने ऋण दिया है उस पर जो ब्याज मिल रहा है हर साल, उस ब्याज के पैसे को नॉन टैक्स रेवेन्यू में शामिल किया जाता है। इसके अलावा जो पब्लिक सेक्टर इंटरप्राइजेज हैं, जो सार्वजनिक क्षेत्र के उपक्रम हैं, जो सरकारी कंपनियां हैं, सरकार की जो संस्थाएं हैं, आरबीआई इत्यादि हैं, इन पर हर ये काम करते हैं और हर साल प्रॉफिट कमाते हैं और प्रॉफिट का एक हिस्सा सरकार को भी देते हैं। तो सरकार को जो ये संस्थान अपने लाभ पर लाभांश देते हैं, लाभ का पर जो लाभांश देते हैं, उससे मिलने वाले पैसे को भी नॉन टैक्स रेवेन्यू में शामिल करते हैं। इसके साथ साथ सरकारें कई फाइनेंशियल सर्विस भी देती हैं, कई प्रकार की वित्तीय सेवाएं भी देती हैं, जिससे सरकारों को आय प्राप्त होती है। जैसे सरकारें करेंसी प्रिंटिंग करती हैं, पोस्ट ऑफिस का टिकट प्रिंटिंग करती हैं, इनसे मिलने वाली भी आय को नॉन टैक्स रेवेन्यू में शामिल किया जाता है। इसके साथ साथ सरकारें कुछ सामान्य सेवाएं भी देती हैं, जैसे सरकारें विद्युत का वितरण करती हैं, बैंकिंग सर्विस, इंश्योरेंस देती हैं, तमाम प्रकार की फीस लगाती हैं, तमाम प्रकार के जुर्माने वसूल करती हैं, इनसे भी प्राप्त पैसे को नॉन टैक्स रेवेन्यू में रखा जाता है। साथ साथ सरकारों को कई प्रकार के अनुदान प्राप्त होते हैं, ग्रांट प्राप्त होते हैं। पहले भारत खूब लेता था, अब भारत नहीं लेता है, कहता हम बहुत धनी हो गए, कोई टेंशन नहीं, अनुदान नहीं किसी का लेंगे। जो विकसित देश हैं, जो वैश्विक संस्थाएं हैं, वह तमाम प्रकार के अनुदान सरकारों को देते हैं। तो सरकारों को जो ये अनुदान मिलता है वो भी इसे सरकारें राजस्व खाते में ही रखती हैं, राजस्व प्राप्तियों में ही दिखाती हैं।
तो ये अनुदान भी किसमें शामिल हो गया? गैर कर राजस्व में। और ये सब कुछ किसमें शामिल हो गया? ये सब कुछ शामिल हो गया राजस्व प्राप्तियों में। ठीक, यानी हमने जो यहां बात की थी राजस्व खाते में राजस्व प्राप्तियां पहले पढ़ना है और उसके बाद पढ़ना है राजस्व व्यय। तो राजस्व प्राप्तियों में हमने कहा था टैक्स से आया पैसा और नॉन टैक्स से आया पैसा। तो राजस्व प्राप्तियां हम समझ लिए। अब हम सीधे समझेंगे राजस्व व्यय। राजस्व के व्यय क्या है, कहां कहां राजस्व के खर्चे होते हैं। तो आइए हम आपको बताते हैं राजस्व व्यय। तो राजस्व घाटा आ गया, राजस्व व्यय, ठीक, राजस्व के खर्चे, ठीक। राजस्व व्यय की एक परिभाषा दी जाती है। परिभाषा यह दी जाती है कि सरकार द्वारा खर्च किया गया वह पैसा जिससे किसी प्रोडक्टिव एसेट्स, किसी उत्पादक संपत्ति का सृजन नहीं होता है, वह राजस्व व्यय कहलाता है। सरकार द्वारा दिया गया वह पैसा जिससे किसी उत्पादक संपत्ति का सृजन नहीं होता है, वह राजस्व व्यय कहलाता है। क्या कहलाता है? राजस्व व्यय कहलाता है। यानी सरकार पैसा खर्च कर रही है लेकिन कोई संपत्ति नहीं बन रही है, अर्थात कोई फैक्ट्री नहीं लग रही, कोई स्कूल नहीं बन रहा, कोई हॉस्पिटल नहीं बन रहा, सड़क नहीं बन रही, पुल नहीं बन रहा, सुरंग नहीं बन रही, कोई वाहन नहीं, वाहन नहीं खरीदे जा रहे, मशीनरी नहीं खरीदी जा रही है, लेकिन पैसा खर्च हो रहा है, यानी कोई संपत्ति नहीं बन रही। तो सरकार द्वारा खर्च किया गया वह सभी पैसा जिससे उत्पादक संपत्तियों का सृजन नहीं होता, प्रोडक्टिव एसेट्स का सृजन नहीं होता, उस व्यय को राजस्व व्यय कहते हैं। क्या कहते हैं? राजस्व व्यय कहते हैं। या जो आप कहोगे कि जब किसी उत्पादक संपत्तियों का सृजन नहीं होता है तो फिर सरकारें यह खर्च क्यों करती हैं? दरअसल सरकारें यह खर्च इसलिए करती हैं क्योंकि सरकारों को सरकार चलाना होता है, सरकारों को तमाम कल्याणकारी कार्य करने होते हैं। तो सरकार सरकार चलाने के लिए ठीक तमाम प्रकार के कल्याणकारी कार्य करने के लिए यह खर्च करती है। यानी कुल मिला जुला करके राजस्व के खर्चे उस खर्चे को कहा जाता है जिससे किसी प्रोडक्टिव एसेट्स का सृजन नहीं होता है, किसी उत्पादक संपत्तियों का सृजन नहीं होता है, वो सब राजस्व के खर्चे हैं। तो आपके मन में एक सवाल उठेगा, जब कोई संपत्ति नहीं बनती है तो सरकार खर्चे क्यों करती है? तो सरकार खर्चे इसलिए करती है क्योंकि सरकार को कल्याणकारी कार्य भी करने हैं, सरकार को सरकार चलाना भी है, इसलिए सरकार राजस्व व्यय करती है।
तो आप जानना चाहेंगे कि आखिर राजस्व व्यय में क्या-क्या शामिल होता है। तो जैसे सरकारें हर बाहर की सरकारों से कर्ज भी लिए रहती हैं, जैसे भारत ने जापान से लिया, अमेरिका से लिया है, सरकारें तमाम वैश्विक संस्थाओं से कर्ज भी ली रहती हैं। तो सरकारें जो वैश्विक संस्थाओं से कर्ज ली रहती हैं, तो जब कर्ज का टाइम होता है तो मूलधन का भुगतान करती हैं, लेकिन हर साल ब्याज चुकाती हैं। बिल्कुल वैसा ही है जैसा कर्ज लेते समय था। तो सरकारों को हर साल जो कर्ज ली हुई है, याद रखना, सरकार कर्ज लेती भी है, सरकार कर्ज देती भी है। सरकार ने कर्ज दिया है और उससे ब्याज मिल रहा है तो वो राजस्व की प्राप्तियां थी, लेकिन सरकार ने कर्ज लिया है और हर साल उसका ब्याज चुका रहे हैं, तो जब हर साल उसका ब्याज चुका रहे हैं उसे राजस्व व्यय में शामिल किया जाता है। अर्थात सरकारें जो हर साल ब्याज का भुगतान करती हैं, सरकारें अपने रक्षा पर, सैनिकों के वेतन और पेंशन पर जो खर्च करती हैं वह राजस्व व्यय है। सरकार सब्सिडी तमाम प्रकार की देती है, सब्सिडी पर भी जो खर्च करती है वह रक्षा व्यय है। सरकार अपने शासन प्रशासन को चलाने के लिए जो खर्च करती है, दुनिया भर के अधिकारी कर्मचारी जितने हैं वो राजस्व व्यय है। सरकार राज्यों को वित्तीय ग्रा-, फाइनेंशियल ग्रांट देती है, वित्तीय अनुदान देती है। हर साल केंद्र सरकार राज्यों को वित्तीय अनुदान देती है और यह भी पैसा राजस्व व्यय का हिस्सा है। सरकारें राज्यों को स्टेट डिजास्टर रिस्पांस फंड में भी पैसा देती हैं और सरकारें जो राज्यों को स्टेट डिजास्टर रिस्पांस फंड में पैसा देती हैं, आपदा से निपटने के लिए पैसा देती हैं, यह भी राजस्व व्यय में ही शामिल होता है। सरकारें ग्रामीण और शहरी स्थानीय निकायों की सहायता के लिए राज्यों को फंड देती हैं, यह भी पैसा राजस्व व्यय में शामिल होता है। समझ में आ गई बात? यह भी पैसा राजस्व व्यय में शामिल होता है। क्लियर हो गया? अब ये तो आपने समझ लिया राजस्व व्यय, यानी अगर हम हिसाब किताब कर चले करिए तो राजस्व खाता, राजस्व खाता, ठीक, रेवेन्यू अकाउंट, ठीक, राजस्व खाता, रेवेन्यू अकाउंट। अब समझना, हमने पहले क्या सीखा? राजस्व प्राप्तियां, राजस्व प्राप्तियां, फिर हमने सीखा राजस्व व्यय, फिर हमने सीखा राजस्व व्यय, यही राजस्व खाता। अब मान लीजिए राजस्व व्यय अधिक हो, उसकी तुलना में राजस्व प्राप्तियां कम हो, यानी जितना पैसा आ रहा है उससे ज्यादा खर्च हो जा रहा है, तो राजस्व खाता फायदे में रहेगा घाटे में रहेगा? अरे घाटे में रहेगा। तो जब राजस्व व्यय राजस्व प्राप्तियों से अधिक हो जाए, राजस्व व्यय राजस्व प्राप्तियों से अधिक हो जाए तो उसे राजस्व घाटा कहते हैं, उसे राजस्व घाटा कहते हैं। क्या कहते हैं? उसे राजस्व घाटा कहते हैं। कंडीशन तो यही बनती है, कंडीशन तो यही बनती है। जब राजस्व प्राप्त व्यय राजस्व प्राप्तियों से अधिक हो जाए, राजस्व व्यय राजस्व प्राप्तियों से अधिक हो जाए तो उसे क्या कहते हैं? उसे राजस्व घाटा कहते हैं, उसे राजस्व घाटा कहते हैं। यानी मान लीजिए राजस्व प्राप्तियां हैं सौ रुपये की, मान लीजिए राजस्व प्राप्तियां हैं सौ रुपये की और राजस्व व्यय है एक सौ पचास रुपये का, तो पचास राजस्व घाटा कितना हो जाएगा? पचास रुपये का, क्योंकि पचास रुपये अधिक खर्च हुआ है। तो जब राजस्व व्यय राजस्व प्राप्तियों से अधिक हो जाता है तो उस स्थिति को राजस्व घाटा कहते हैं, उस स्थिति को राजस्व घाटा कहते हैं। ठीक, यही बात यहां भी लिखी दी है कि राजस्व व्यय जब राजस्व प्राप्तियों से अधिक हो तो उसे रेवेन्यू डेफिसिट कहते हैं, राजस्व घाटे की स्थिति कहते हैं। रेवेन्यू अकाउंट में सरकार को जितना पैसा प्राप्त होता है उससे ज्यादा पैसा जब सरकार खर्च कर रही है तो घाटे की स्थिति आएगी ही, इसे ही राजस्व घाटा कहते हैं। उन्नीस सौ संतानवे अंठानवे थे के बजट से इस शब्दावली का प्रयोग किया गया। इसका मतलब नहीं कि उन्नीस सौ संतानवे अंठानवे पहले राजस्व घाटा नहीं था, खूब था, इस शब्द का प्रयोग किया गया संतानवे अंठानवे से। तो ये है राजस्व घाटे की स्थिति। अब मान लीजिए राजस्व प्राप्तियों से राजस्व व्यय अधिक है तो राजस्व घाटा हो गया। अगर ये कंडीशन आ जाए कि ये है हमारा राजस्व खाता, मान लीजिए ये है हमारा राजस्व खाता, ये है हमारा राजस्व खाता, ठीक, ये है हमारा राजस्व खाता, ठीक।
राजस्व प्राप्तियां, राजस्व प्राप्तियां, और दूसरा क्या है? राजस्व व्यय, राजस्व व्यय। अब देखना, एक स्थिति तो समझ लिए कि यदि जितना पैसा आ रहा है उससे ज्यादा खर्च हो रहा है तो घाटे की स्थिति है, राजस्व घाटे कहलाएगा। लेकिन मान लीजिए जितनी प्राप्तियां हैं उससे कम खर्च हो रहा है, यानी प्राप्तियां अधिक हैं खर्चा कम है, तो हमारा राजस्व खाता क्या रहेगा? फायदे में रहेगा। जब राजस्व खाता हमारा फायदे में रहता है तो उसको कहते हैं राजस्व अधिशेष, उसको कहते हैं राजस्व अधिशेष, उसको क्या कहते हैं? राजस्व अधिशेष। जब राजस्व व्यय राजस्व प्राप्तियों से क्या है? कम है। मान लीजिए राजस्व प्राप्तियां हैं डेढ़ सौ रुपये की, खर्चा है ठीक सौ रुपये का, यानी पचास रुपया बच गया ना, तो यही पचास रुपया क्या कहलाएगा? राजस्व अधिशेष कहलाएगा। यही पचास रुपया क्या कहलाएगा? राजस्व अधिशेष कहलाएगा। तो आइए राजस्व अधिशेष क्या है देखिए। यदि सरकार की राजस्व प्राप्तियां राजस्व खर्चे से अधिक हो तो राजस्व अधिशेष रेवेन्यू सरप्लस की स्थिति आती है। तो आपने समझा राजस्व घाटा, आपने समझा राजस्व अधिशेष। अब समझते हैं बेहतर स्थिति क्या, थोड़ा मूल्यांकन करते हैं। स्थिति राजस्व अधिशेष की होनी चाहिए या राजस्व घाटे की होनी चाहिए, थोड़ा इस पर मूल्यांकन करते हैं। थोड़ा इसका क्या करते हैं? मूल्यांकन करते हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं राजस्व घाटे की। ठीक, एक बात तो आपको हमने पहले ही बताया कि जो राजस्व के खर्चे हैं, इस खर्चे से किसी भी प्रोडक्टिव एसेट्स का निर्माण नहीं होता है। इस खर्चे से किसी भी प्रोडक्टिव एसेट्स का निर्माण नहीं होता। जो राजस्व के खर्चे हैं उससे किसी भी प्रोडक्टिव एसेट्स का निर्माण नहीं होता है, कोई उत्पादक संपत्ति नहीं बनती है। अभी हमने थोड़ी देर पहले बताया ना भाई कि जो राजस्व के खर्चे हैं इससे कोई उत्पादक संपत्ति नहीं बनती है, किसी प्रोडक्टिव एसेट्स का निर्माण नहीं होता है, थोड़ी देर पहले ही बताया। तो जब राजस्व के खर्चे से किसी उत्पादक संपत्ति का निर्माण नहीं होता है, किस कोई प्रोडक्टिव एसेट्स नहीं बनता है, इसीलिए फाइनेंशियल पॉलिसी के क्षेत्र में, वित्तीय नीति निर्माण के क्षेत्र में जब अधिक रेवेन्यू डेफिसिट होता है, अधिक राजस्व घाटा होता है, तो इसको एक प्रकार का आर्थिक अपराध माना जाता है।
अर्थशास्त्री चौकन्ना हो जाता है, सरकार के कान में आकर धीरे से कहता है, क्या कर रहे हो साहेब, आपका राजस्व घाटा बढ़ रहा है। और <coughs> राजस्व घाटा तभी बढ़ रहा है जब राजस्व के खर्चे बढ़ रहे हैं, और इन खर्चों से कोई प्रोडक्टिव एसेट्स नहीं बन रहा है, फैक्ट्रियां नहीं लग रही है, कंपनियां नहीं बन रही है, सड़क, हॉस्पिटल, रोड, ये सब नहीं बन रहा है। कान में धीरे से कहेगा, आप वित्तीय अपराध कर रहे हो, यानी अर्थशास्त्रियों को पसंद नहीं है। अर्थात राजस्व घाटा को फाइनेंशियल पॉलिसी के क्षेत्र में क्या माना जाता है? आर्थिक अपराध माना जाता है। अब अगर राजस्व अधिशेष की स्थिति हो तो भारत में राजस्व की अधिशेष की स्थिति एक बार प्राप्त हो गई थी, दूसरी पंचवर्षीय योजना में प्राप्त हुई थी। ठीक, दूसरी पंचवर्षीय योजना में राजस्व अधिशेष की स्थिति प्राप्त हुई थी। ठीक, अगर हम दूसरी पंचवर्षीय योजना की बात करें तो भारत ने राजस्व अधिशेष की स्थिति प्राप्त कर ली थी, लेकिन इससे अर्थव्यवस्था को कोई फायदा नहीं हुआ, इससे इकोनॉमी को कोई फायदा नहीं हुआ, उल्टे अर्थव्यवस्था में कई बुराइयां आ गई। राजस्व अधिशेष की स्थिति तो प्राप्त हुई, लेकिन इससे अर्थव्यवस्था का कोई दूरगामी फायदा नहीं हुआ, उल्टे अर्थव्यवस्था में कई बुराई आ गई। जैसे हुआ क्या हुआ ये कि सरकारों ने राजस्व इस अधिशेष को प्राप्त करने के लिए राजस्व प्राप्तियों को बढ़ाया और बढ़ाने के लिए कर बढ़ा दिया। अब जब अधिक कर बढ़ा दिया तो कर चोरी की घटना शुरू हो गई, काला धन यहीं से आ गया, भ्रष्टाचार का जन्म यहीं से हो गया। भाई कर बढ़ा देंगे तो करदाता सोचता है इतना कर बढ़ा दिए हैं, थोड़ा चोरी ही कर ले, ठीक, तो थोड़ा टेबल के नीचे से वो घूस दे देगा अधिकारियों को, ठीक, लो भैया। उसके बाद नेताजी हल्ला करेंगे, नेताजी हल्ला करेंगे, मुंह फाड़ेंगे, तो फिर आएगा धीरे से इनके मुंह में एक गड्डी नोट रख देगा और इनसे हाथ मिला लेगा। तो जब अधिकारियों को धीरे से दे दिया, नेताजी के मुंह में डाल दिया, पैसा बचा लिया, जो पैसा बचा वही काला धन कहलाया। और इस काले धन को छुपाने के लिए जितना काम किया गया वो भ्रष्टाचार कहलाया। तो अर्थव्यवस्था में काले धन और भ्रष्टाचार की समस्या भी यहीं से आ गई। काले धन और भ्रष्टाचार की समस्या भी यहीं से आ गई। समझ में आ गई बात? तो अर्थव्यवस्था में जो काला धन और भ्रष्टाचार की समस्या आई वह भी यहीं से आ गई।
ठीक, तो अर्थव्यवस्था में कई बुराई आई, काला धन आया, भ्रष्टाचार आया, ये बात तो हो गई। तो बेहतर स्थिति क्या होनी चाहिए? बेहतर स्थिति क्या होनी चाहिए? भाई बात तो ठीक है, बात तो ठीक है कि राजस्व के खर्चे से किसी उत्पादक संपत्ति का सृजन नहीं होता, बात तो ठीक है। लेकिन एक बात यहां और भी तो है, राज्य कोई व्यापारिक संस्था तो नहीं है भाई। राज्य सिर्फ इसलिए तो नहीं है कि वो प्रॉफिट कमाएगा। और एक बात तो यह भी है कि राजस्व खर्चे का एक बड़ा भाग सामाजिक सेवाओं पर खर्च होता है और सामाजिक सेवाओं पर खर्च लोगों के कल्याण की आवश्यक शर्त है। हाँ, इतना जरूर है कि यदि यह खर्च आय से बहुत अधिक हो जाए तो अर्थव्यवस्था गतिहीन हो जाती है। यह खर्च आय से बहुत अधिक हो जाए तो अर्थव्यवस्था गतिहीन हो जाती है। यह खर्च आय से बहुत अधिक हो जाए तो अर्थव्यवस्था क्या होती है? गतिहीन हो जाती है। इसलिए एक कॉन्सेप्ट आया, इस अर्थव्यवस्था क्या हो जाती है? गतिहीन हो जाती है। इसलिए एक कॉन्सेप्ट आया कि रेवेन्यू सरप्लस होना चाहिए, राजस्व अधिशेष की स्थिति होनी चाहिए। कर को बढ़ाकर नहीं बल्कि कर के आधार को बढ़ाकर होना चाहिए। ऐसा नहीं है कि 30% टैक्स लग रहा है तो 40% कर दो। कर का आधार बढ़ाओ, टैक्स नेट बढ़ाओ। कर आधार का मतलब कर प्रशासन को ऐसा कर दो, करों में ऐसा सुधार लाओ कि ज्यादा से ज्यादा लोग कर देने की प्रक्रिया में शामिल हो जाएं। यानी करदाता की संख्या बढ़ाओ, कर को न बढ़ाओ, करदाता की संख्या बढ़ाओ। तो बात कही गई रेवेन्यू सरप्लस होना चाहिए, कर बढ़ा करके नहीं, करदाता की संख्या बढ़ा करके। साथ साथ यह भी कहा गया कि रेवेन्यू रिसिप्ट्स यानी राजस्व प्राप्तियों और रेवेन्यू एक्सपेंडिचर राजस्व के खर्चे के बीच एक तार्किक संतुलन बना रहना चाहिए। क्या बना रहना चाहिए? एक तार्किक संतुलन बना रहना चाहिए। इसलिए 2013 में संकल्पना आई जीरो रेवेन्यू डेफिसिट की। 2013 में कौन सी संकल्पना आई? 2013 में संकल्पना आई, 2013 में कॉन्सेप्ट आया जीरो रेवेन्यू डेफिसिट की, शून्य राजस्व घाटे की। ठीक, और सरकारों की यह राजकोषीय जिम्मेदारी प्राप्त दी गई कि वह जीरो रेवेन्यू डेफिसिट को तार्किक तरीके से प्राप्त करे, अर्थात शून्य राजस्व घाटा यानी राजस्व खाता फायदे में भी न रहे, घाटे में भी न रहे। शून्य राजस्व घाटा का मतलब क्या है कि राजस्व खाता फायदे में भी न रहे और राजस्व खाता घाटे में भी न रहे।
इसे कहा गया जीरो रेवेन्यू डेफिसिट। समझ में आ गई बात? इसे कहा गया जीरो रेवेन्यू डेफिसिट। अब एक कॉन्सेप्ट और आया 2011-12 में, ठीक, 2011-12 में एक कॉन्सेप्ट आया, यूनियन बजट 2011-12 से लाया गया और उस कॉन्सेप्ट को कहा गया प्रभावी राजस्व घाटा, इफेक्टिव रेवेन्यू डेफिसिट। आप कहोगे ये प्रभावी राजस्व घाटा क्या है? याद रखना, एक चीज समझा रहा हूं भैया, जब राजस्व व्यय अधिक होगा, राजस्व व्यय अधिक होगा तभी तो राजस्व घाटा होगा, तभी तो क्या होगा, राजस्व घाटा होगा। व्यय अधिक तो घाटा अधिक। 2011-12 में वित्त मंत्री ने एक सवाल उछाला। वित्त मंत्री ने कहा हमारे राजस्व व्यय में जो केंद्र सरकार राज्यों को अनुदान में पैसा देती है, जो अनुदान में पैसा देती है, जो अनुदान में पैसा देती है, यह अनुदान में दिया गया पैसा भी राजस्व व्यय में ही शामिल होता है। वित्त मंत्री ने संसद में कहा कि केंद्र सरकार जो अनुदान के रूप में राज्यों को पैसा देती है वह भी केंद्र सरकार के राजस्व व्यय है। यानी राजस्व व्यय के रूप में, अनुदान के रूप में पैसा जो देती है केंद्र सरकार, किसको? राज्यों को। और यह भी अनुदान के रूप में राज्यों को दिया गया पैसा भी राजस्व व्यय में शामिल किया जाता है। दूसरी बात वित्त मंत्री ने संसद में कहा कि राजस्व व्यय के विषय में कहा जाता है कि राजस्व व्यय वह व्यय है जिससे किसी संपत्तियों का सृजन नहीं होता है। वित्त मंत्री ने कहा कि राज्यों को जो हम अनुदान देते हैं, राज्य अपने यहां उससे ढेर सारी संपत्तियां बना लेते हैं, संपत्तियां बना लेते। वित्त मंत्री कह रहे हैं कि राज्यों को जो अनुदान देते हैं, राज्य कई जगह सड़कें बना लेते हैं, राज्य कई जगह स्कूल बना लेते हैं, हॉस्पिटल बना लेते हैं, उनकी बिल्डिंग बना लेते हैं। तो वित्त मंत्री ने कहा कि राज्यों को जो हमने अनुदान के रूप में पैसा दिया है, उससे जितनी संपत्तियां, जितने पैसे की बन गई हैं, उन संपत्ति, जितने पैसे की भी संपत्तियां बनी हैं, उस पैसे को राजस्व घाटे से निकाल देना चाहिए और जो आए उसे प्रभावी राजस्व घाटा कहना चाहिए और हमारा मूल्यांकन प्रभावी राजस्व घाटे के आधार पर ही होना चाहिए। तो वित्त मंत्री कह रहे हैं वित्त मंत्री कह रहे हैं कि केंद्र सरकार के, वित्त मंत्री कह रहे हैं कि केंद्र सरकार के राजस्व घाटे में वे व्यय भी शामिल हैं जिसे वह राज्यों को अनुदान के रूप में देती है। वित्त मंत्री गिना रहे हैं, कह रहे हैं इसमें शामिल हैं स्थानीय निकाय को दिया गया पैसा जो वह स्थानीय स्तर की विकास परियोजनाओं पर खर्च करते हैं। वित्त मंत्री कह रहे हैं कि हमारे व्यय, व्यय में जो राजस्व व्यय में हमने जो राज्यों को अनुदान दिया है उसमें राज्य ठीक स्वास्थ्य, शिक्षा, ग्रामीण विकास के लिए भी ढेर सारे अनुदान लेते हैं। यानी वित्त मंत्री कह रहे हैं राज्यों को स्वास्थ्य, शिक्षा, कृषि, ग्रामीण विकास के लिए भी हमने अनुदान दिया है, यह भी पैसा हमारे राजस्व व्यय में शामिल है। वित्त मंत्री कह रहे हैं कि विभिन्न योजनाओं को जो अनुदान दिया है, जैसे प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना, त्वरित सिंचाई लाभ कार्यक्रम, इनको जो अनुदान दिया है यह भी हमारे राजस्व व्यय में शामिल है। वित्त मंत्री कह रहे हैं कि ये जो हमने अनुदान का पैसा दिया है जो हमारे राजस्व व्यय में शामिल है, इनसे कई प्रकार की विकासशील परिसंपत्तियों का निर्माण हो रहा है, जैसे स्कूल, अस्पताल की इमारतें, सड़क, सिंचाई और संरचना इत्यादि बन रही है। इस प्रकार वित्त मंत्री ने एक तर्क रखा कि चूंकि इससे विकासशील परिसंपत्तियों का निर्माण हो रहा है, इसलिए इसे रेवेन्यू डेफिसिट में शामिल नहीं करना चाहिए। और सरकार ने यह तर्क दिया कि वास्तविक रेवेन्यू डेफिसिट तो तब निकल कर आएगा जब राजस्व घाटे से अनुदान के रूप में उस पैसे को निकाल दिया जाएगा जिससे संपत्तियों का सृजन हुआ है, संपत्तियों का निर्माण हुआ है। और यहीं से कॉन्सेप्ट आया प्रभावी राजस्व घाटा का, इफेक्टिव रेवेन्यू डेफिसिट का। वित्त मंत्री ने कहा कि राजस्व घाटे से जो पूंजीगत संपत्तियों के लिए दिया गया अनुदान है, जो हमने राज्यों को अनुदान दिया है और उससे जितनी भी संपत्तियों का सृजन हुआ है उसको घटा दीजिए, जो निकलेगा वही कहलाएगा इफेक्टिव रेवेन्यू डेफिसिट। जो निकलेगा वही कहलाएगा इफेक्टिव रेवेन्यू डेफिसिट। क्या कहलाएगा? ठीक, जो निकलेगा वह कहलाएगा इफेक्टिव रेवेन्यू डेफिसिट। जो निकलेगा वह क्या कहलाएगा? इफेक्टिव रेवेन्यू डेफिसिट, प्रभावी राजस्व घाटा। यानी सीधी सीधी बात कह, कह रहे हैं संसद में वित्त मंत्री कि एक नए कॉन्सेप्ट पर हमारा मूल्यांकन कीजिए, और वो कॉन्सेप्ट है प्रभावी राजस्व घाटा।
प्रभावी राजस्व घाटा, वो कॉन्सेप्ट है प्रभावी राजस्व घाटा। कह रहे हैं कि प्रभावी राजस्व घाटा का मतलब होता है राजस्व घाटे में से, ठीक, अनुदान के उस पैसों को निकालिए, अनुदान के उस पैसे को, को घटाइए, क्या कीजिए, घटाइए, जिससे संपत्तियों का सृजन हुआ है, जिससे राज्यों में संपत्तियों का, संपत्तियों का सृजन हुआ है, जिससे राज्यों में संपत्तियों का सृजन हुआ है, सृजन हुआ है। उस पैसे को घटाइए जिससे राज्यों में संपत्तियों का सृजन हुआ है, इसे कहते हैं प्रभावी राजस्व घाटा। राजस्व घाटे में से उस पैसे को घटाइए जिससे राज्यों में संपत्तियों का सृजन हुआ है, और इसे कहिए प्रभावी राजस्व घाटा। और 2011-12 में कॉन्सेप्ट आया प्रभावी राजस्व घाटे का। ठीक, समझ में आ गई बात। 2011-12 में कॉन्सेप्ट आया प्रभावी राजस्व घाटे का। तो ये कहानी है प्रभावी राजस्व घाटे की। यानी अगर हम बात को थोड़ा पीछे लेकर के जाएं, ठीक, हम बात को थोड़ा पीछे लेकर के जाएं, जहां से बात शुरू किए थे वहां लेकर के जाएं, और हम सीधे सीधे कहें कि हमने अपने राजकोष का जो हिसाब किताब किया था, तो पहला हिसाब किताब किसका किया था? राजस्व खाते का। इसमें राजस्व प्राप्तियां पढ़ ली, राजस्व व्यय पढ़ लिया, राजस्व अधिशेष पढ़ लिया, राजस्व घाटा पढ़ लिया, प्रभावी राजस्व घाटा पढ़ लिया। यानी हमारा राजकोषीय खाते वाला मामला हो गया। अब हम पूंजीगत खाते की बात करेंगे, पूंजीगत प्राप्तियां पढ़ेंगे, पूंजीगत व्यय पढ़ेंगे, फिर पूरे राजकोष का एक बार हिसाब किताब करेंगे। तो आइए चलते हैं पूंजीगत खाते की ओर। अब हम पूंजीगत खाते के हिसाब किताब को समझते हैं। पूंजीगत खाते में भी बिल्कुल वैसा ही है जैसा राजस्व खाते में है। यहां भी पहले हम बात करेंगे पूंजीगत प्राप्तियों की, फिर हम बात करेंगे पूंजीगत व्यय की। तो आइए चलते हैं अपने पूंजीगत खाते की ओर।
कहाँ गया भाई? पूंजीगत खाता आ जाए। हाँ, पूंजीगत खाता, देखिए सेम टू सेम वही बात है। पूंजीगत खाता, इसमें भी बात करेंगे हम पूंजीगत प्राप्तियों की, कैपिटल रिसिप्ट्स की, और फिर बात करेंगे पूंजीगत व्यय की, कैपिटल एक्सपेंडिचर की। तो समझते हैं पूंजीगत प्राप्तियां क्या होती। याद रखिए, सरकार द्वारा जितनी भी गैर राजस्व प्राप्तियां होती हैं, नॉन रेवेन्यू रिसिप्ट्स होती हैं, यानी गैर राजस्व के अलावा जो भी पैसा आता है उसे कहते हैं हम पूंजीगत प्राप्तियां। तो सरकार के पास जो भी गैर राजस्व का पैसा आता है उसे क्या कहते हैं? पूंजीगत प्राप्तियां कहते हैं। राजस्व खाते का हिसाब समझा हमने। राजस्व के अलावा जो भी पैसा आता है, जो भी प्राप्तियां आती हैं, उसे पूंजीगत प्राप्तियां कहते हैं। इसका उद्देश्य निवेश करना होता है। याद रखिएगा, राजस्व से अलग है, इसका उद्देश्य क्या है? निवेश करना होता है। यानी इस पैसे को सरकार क्या करती है? इन्वेस्टमेंट करती है, ऐसी जगह खर्च करती है जहां से प्रोडक्टिव एसेट्स का सृजन होता है, उत्पादक संपत्तियों का सृजन होता हो। तो ये समझना पड़ेगा कि आखिर पूंजीगत खाते में शामिल क्या-क्या चीजें हैं। जब हम बात करते हैं पूंजीगत खाते में क्या-क्या शामिल हैं, तो सबसे पहले आता है ऋणों की वसूली। देखिए, जो सरकार होती है, सरकार देश के अंदर तथा विदेशों में, सरकार देश के अंदर तथा विदेशों में कई प्रकार के ऋण दिए रहती है। सरकार हर साल कुछ ना कुछ ऋण देती है। मान लीजिए कोई ऋण 2020 में दी हो और उसकी वसूली हो रही है को कब? 2025 में। सरकार ने ऋण दिया था 2020 में दिया था 5 साल के लिए, और 2025 में वो वापस आ रहा है। जो ये 2025 में आ रहा है मूलधन, तो जो वो मूलधन का पैसा आ रहा है उसे 2025 के बजट में पूंजीगत प्राप्तियों में दिखाया जाएगा। और यहां ये बात भी समझने की जरूरत है कि जो ब्याज आया इसका, जो इसका ब्याज आया, ब्याज के पैसे को हम हमेशा राजस्व की प्राप्तियों में शामिल करते हैं। ब्याज के पैसे को हम हमेशा कहां शामिल करते हैं? ब्याज के पैसे को हम हमेशा राजस्व की प्राप्तियों में शामिल करते हैं। इसलिए मैंने यहां दोबारा लिख दिया है, कंफ्यूजन ना हो। यानी मान लीजिए कि किस सरकार ने 2020 में 1000 करोड़ ऋण दिया और कहा हम 10% पर ऋण दे रहे हैं, तो हर साल ब्याज का पैसा मिलता है और मूलधन की एक ही बार वापसी होती है। ऐसे समझा देता हूं। मान लीजिए सरकार ने, गवर्नमेंट ने ठीक 2020 में किसी को भी किस 1000 करोड़ का ऋण दिया, ऋण दिया और कब तक के लिए दिया? 2025 तक के लिए। तो सिस्टम ये होता है, कि जो ये एक हजार करोड़ जो मूलधन है, मूलधन जितने दिन के लिए दिया है उतने दिन बाद वापस आएगा। यानी एक हजार करोड़ कब आएगा? 2025 में। तो जो मूलधन वापस आएगा इसे रखेंगे पूंजीगत प्राप्तियों में, इसे रखेंगे पूंजीगत प्राप्तियों। अब ऋण दिया है तो ब्याज लेगी, जो ब्याज का पैसा हर साल आता है, मान लो दस परसेंट ब्याज पर दिया है तो एक हजार का, एक हजार करोड़ का दस परसेंट बराबर सौ करोड़, तो सौ करोड़ हर साल क्या आएगा? सौ करोड़ हर साल, सौ करोड़ हर साल इंटरेस्ट आएगा, इंटरेस्ट आएगा। जो इंटरेस्ट का पैसा आएगा उसे रखेंगे राजस्व प्राप्तियों में, उसे कहां रखेंगे? राजस्व प्राप्तियों। जो इंटरेस्ट का पैसा हर साल आएगा उसे कहां रखेंगे? उसे रखेंगे राजस्व प्राप्तियों। यानी पूंजीगत प्राप्तियों में जो पहली प्राप्ति होती है वह यह होती है कि सरकार ने जो ऋण दिया है, ऋण की वसूली जो हो रही है, मूलधन का जो पैसा आ रहा है वह कहां रखा जाता है? वह रखा जा रहा है पूंजीगत प्राप्तियों में। हाँ, याद रखिएगा, इस ऋण से जो ब्याज का पैसा मिलता है वह राजस्व प्राप्तियों में रखा जाता है। बार बार इसलिए समझा रहा हूं कि इन दोनों में कंफ्यूजन होता है। तो पूंजीगत प्राप्तियों में पहला पैसा ऋण की वसूली। दूसरा पैसा है जो पूंजीगत प्राप्तियों में सरकार भी कई प्रकार से कर्ज लेती है। सरकारें कर्ज देती भी हैं, कर्ज लेती है। सरकार आंतरिक कर्ज भी लेती है, देश के भीतर से भी कर्जा लेती है। सरकार बाह्य ऋण भी लेती है, देश के बाहर से भी कर्जा लेती है। सरकार विश्व बैंक से कर्जे लेती है, सरकार आईएमएफ से कैसे कर्जे लेती है, सरकार दूसरे देश की सरकारों से कर्जा लेती है, सरकार अन्य वित्तीय अन्य वैश्विक वित्तीय संस्थानों से भी कर्जा लेती है। ब्रिक्स के बैंक से कर्जा ले लिया, एशियन डेवलपमेंट बैंक से कर्जा ले लिया। इन सब कर्जों को बाह्य कर्जे कहा जाता है। देश के अंदर के संस्थानों से भी कर्जे लेती है। इन सब कर्जों को क्या कहा जाता है? आंतरिक कर्जा कहा जाता है। याद रखिएगा, सरकार कर्जा क्यों लेती है? सरकार कर्जा लेती है निवेश के लिए। सरकार कर्जा लेती है निवेश के लिए। उद्योग लगा रही है, फैक्ट्री लगा रही है, बांध बना रही है, पुल बना रही है, रेल चला रही है, वंदे भारत, बुलेट ट्रेन याद आ गया। देखो बुलेट ट्रेन के लिए किससे कर्जा लिया है? जापान से कर्जा लिया। धक के बुलेट ट्रेन चलेगी हवा की स्पीड से। जब तक बुलेट ट्रेन चलेगी तब तक तुम लोग भी नौकरी वोकरी पा चुके होगे। आईएएस अफसर बन करके बुलेट ट्रेन में बैठे हुए हैं, बुलेट की स्पीड से बढ़ रहे हैं। हमारा भी सीना गर्व से चौड़ा हो रहा है अपने विद्यार्थियों की गति देख करके। हमारा विद्यार्थी भी बुलेट की स्पीड से बढ़ रहा है। ठीक, फिर तुम लोग एकदम रॉकेट की स्पीड से बढ़ोगे।
समझ में आ गई बात? तो सरकार कर्जे लेती है निवेश के लिए, तो कर्जे से जो पैसा मिलता है उस पैसे को भी किसमें रखते हैं? पूंजीगत प्राप्तियों में रखते हैं। इसके अलावा सरकार की अन्य प्राप्तियां भी होती हैं, जैसे सरकार कई प्रकार के बॉन्ड बेचती है, कई प्रकार के म्यूचुअल फंड बेचती है, कई प्रकार के लघु बचत योजनाएं बेचती है, कई प्रकार के इनमें इंदिरा विकास पत्र बेचती है, किसान विकास पत्र बेचती है। अभी लॉन्च किया है महिला सम्मान विकास पत्र, महिला सम्मान विकास पत्र क्या लॉन्च किया है? महिला सम्मान विकास पत्र। तो इन, इन से पैसा आता है सरकार के पास, ठीक। तो जब सरकार को पैसे की जरूरत होती है बॉन्ड बेच देगी, सरकार को पैसे की जरूरत होगी म्यूचुअल फंड बेच देगी, सरकार, सरकार को पैसे की जरूरत होगी लघु बचत योजनाएं लाएंगे उससे पैसा ले लेंगे, इंदिरा विकास पत्र से पैसा ले लेगी, किसान विकास पत्र के माध्यम से पैसा ले लेगी, महिला सम्मान विकास पत्र के माध्यम से पैसा ले लेगी। इन सभी पैसे को सरकार की अन्य प्राप्तियां कहते हैं। अन्य प्राप्तियों से जो पैसा आता है उसे पूंजीगत प्राप्तियों में शामिल करते हैं। ये जब पूंजीगत प्राप्तियों से प्राप्त किया गया पैसा है। अब सवाल होता है, उठता है, पूंजीगत व्यय किसे कहते हैं, कैपिटल एक्सपेंडिचर किसे कहते हैं। तो याद रखिएगा, वे सभी क्षेत्र जहां से पूंजी प्राप्त होती है, ठीक, लेकिन किस शर्त पर प्राप्त होती है? जब खर्च किए होंगे तभी तो प्राप्त होती है। तो पूंजी प्राप्त के बदले जो खर्च करना पड़ता है उसे पूंजीगत व्यय कहते हैं। साथ साथ सरकार कई क्षेत्रों में निवेश भी करती है, वही पूंजीगत व्यय का हिस्सा होते हैं। यानी कुल मिला जुला करके एक लाइन में हम कह दें कि वे सभी इन्वेस्टमेंट, वे सरकार द्वारा किए गए वे सभी इन्वेस्टमेंट, सभी निवेश जिससे एसेट्स का सृजन होता है, जिससे संपत्तियों का सृजन होता है, संपत्तियां बनती हैं, उन सभी निवेश को पूंजीगत व्यय में शामिल किए जाते हैं। जैसे सरकार ने हर साल ऋण वितरित किया है, क्यों वितरित किया है? क्योंकि यह ऋण बाद में भी वापस आएगा, ब्याज भी कमा करके देगा, यह भी सरकार के पूंजीगत व्यय में शामिल होता है। इससे ब्याज से जो कमाई होती है सरकार कहीं ना कहीं फिर बाद में निवेश भी करती है। तो सरकार हर साल अनेक प्रकार के ऋण देती है, आंतरिक और बाह्य दोनों प्रकार के देती है। सरकार का दिया गया ऋण भी पूंजीगत व्यय का हिस्सा होता है। अरे जब ऋण दिए रहेंगे तभी ना वापस आएगा, तो जब ऋण दिए तो पूंजीगत व्यय का हिस्सा है, जब वापस आया तो पूंजीगत प्राप्तियों का हिस्सा हो गया। इसके साथ साथ सरकार ऋण लिए भी रहती है। अभी थोड़ी देर पहले सरकार ऋण ली थी ना, एक मिनट पहले, तो हमने कहा था सरकार जब कर्जा लेती है निवेश करने के लिए, तो पूंजीगत प्राप्तियां होती है। लेकिन सरकार हर साल कर्जे लेती भी है, हर साल पुराना कर्जा चुकाती भी है, पुराना ली है इस साल कुछ चुका देगी, इस साल नया लेगी, फिर चुकाएगी, फिर लेगी, ऐसे चलते रहता है। तो सरकार किसी भी वित्तीय वर्ष में जो भी नया ऋण चुकाती है, उस सॉरी सरकार जिस भी वित्तीय वर्ष में अपने पुराने ऋणों को चुकाती है, वह पुराने ऋणों को चुकाने पर जितना पैसा खर्च होता है उसे पूंजीगत व्यय में शामिल करते हैं। यानी ऋणों की अदायगी पर जो पैसा खर्च होता है उसे पूंजीगत व्यय में शामिल करते हैं। इसी प्रकार सरकार जो इंफ्रास्ट्रक्चर पर खर्च करती है पूंजीगत व्यय का हिस्सा होता है। जो सोशल सेक्टर के इंफ्रा पर खर्च करती है, school, hospital, sewage system, park इत्यादि बना रही है, यह भी पूंजीगत व्यय का हिस्सा होता है। डिफेंस सेक्टर में याद रखिएगा, सरकार जो संपत्ति बना रही है, राफेल विमान खरीद रही है, तोप बना रही है, मिसाइल बना रही है, एयरपोर्ट बना रही है, हेलीकॉप्टर बना खरीद रही है, तो डिफेंस का जो एसेट्स खरीदती है, ठीक, वह पूंजीगत व्यय का हिस्सा होता है। और डिफेंस पर खर्चे को एक जगह हमने राजस्व व्यय में भी पढ़ा था, याद रखिएगा। डिफेंस में क्या है, जो सैनिकों को वेतन और पेंशन दिया जाता है, यानी जो तनख्वाह दी जा रही है, पेंशन दिया जा रहा है, वह राजस्व व्यय का हिस्सा है। लेकिन डिफेंस में ही हथियार में, गोला बारूद पर, मिसाइल पर, तोप पर, जहाज पर, राइफल पर, ठीक, रणनीतिक सड़कों बनाने पर, एयरपोर्ट पर, पनडुब्बी पर, ठीक, इन सब बनाने पर जो खर्च होता है वो पूंजीगत खर्च का हिस्सा होता है। यानी तनख्वाह और पेंशन, पूरा जो डिफेंस खर्च होता है उसमें जो तनख्वाह और पेंशन में जा रहा है वो राजस्व व्यय है, और जो डिफेंस से संबंधित एसेट्स बना रहा है वह किसका हिस्सा है, पूंजीगत खर्च है। इसमें रक्षा उत्पादन से संबंधित उद्योग आते हैं, रणनीतिक सड़कें आती हैं, पोर्ट आते हैं, एयरपोर्ट आते हैं। इसके अलावा सामान्य सेवाओं के लिए सरकार जो व्यय करती है वह भी पूंजीगत व्यय का हिस्सा होता है। सरकार रेलवे पर खर्च करती है, पोस्ट ऑफिस पर खर्च करती है, वाटर सप्लाई पर खर्च करती है, शिक्षा पर खर्च करती है, ग्रामीण विस्तार पर खर्च करती है। ये सभी खर्च पूंजीगत व्यय का हिस्सा होते हैं। इसके साथ साथ अभी हमने पढ़ा था सरकार की अन्य प्राप्तियां, अभी हमने यहां पढ़ा था ना अन्य प्राप्तियां, ये किसमें पढ़ा था हमने, पूंजीगत प्राप्तियों में, पूंजीगत आय में। तो सरकार की जो अन्य प्राप्तियां हैं, सरकार बॉन्ड दे करके पैसा ले ले रही है, म्यूचुअल फंड दे करके पैसा ले ले रही है, इंदिरा विकास पत्र देकर पैसा ले रही है, किसान विकास पत्र देकर पैसा ले रही है। लेकिन जिससे इंदिरा विकास पत्र देकर, किसान विकास पत्र देकर, बॉन्ड देकर पैसा ली है, वह वसूली भी तो करने आएगा, उसका पैसा ब्याज समेत वापस भी करना होता है ना। तो अन्य प्राप्तियों से जो भी पैसा आया है, इसी पैसे को जिस वित्तीय वर्ष में वापस किया जाता है उस वित्तीय वर्ष में उसे पूंजीगत खर्चे में रखा जाता है। मान लीजिए इस साल 2024-25 में सरकार ने बॉन्ड, म्यूचुअल फंड, लघु बचत योजना, इंदिरा विकास पत्र, किसान विकास पत्र, महिला सम्मान विकास, मान लीजिए इन सबसे दस हजार करोड़ रुपए इकट्ठा कर लिए, दस हजार करोड़ रुपए इकट्ठा कर लिए।
तो इसे दिखाएगी पूंजीगत प्राप्ति। और मान लीजिए ये बॉन्ड, इंदिरा विकास पत्र, महिला विकास पत्र, लघु बचत योजनाएं तीन साल के लिए सरकार ने जारी की है। यानी अगर 2025 में 10,000 करोड़ इकट्ठा किए हैं तो 2021 में, 2003 साल जोड़ दे दिए, 2028 में सरकार को ये पैसा ब्याज समेत चुकाना भी होगा। तो 2025 में जो इनसे पैसा प्राप्त कर रही है वो अन्य प्राप्तियों में ला रही है, लेकिन 2028 में के बजट में जब इन्हीं पैसे को सरकार चुकाने जाएगी तो इन्हीं पैसे को कहेगी हमारी अन्य देनदारियां हैं, और जो अन्य देनदारियां हैं उसे हमेशा रखा जाता है पूंजीगत व्यय में। इसीलिए कहते हैं कि सरकार कैपिटल रिसीप्ट्स के तहत अन्य प्राप्तियों से जो पैसा प्राप्त करती है उसे एक निश्चित समय के पश्चात वापस करना होता है। जिस वित्तीय वर्ष में यह पैसा वापस किया जाता है उस वर्ष की अन्य देनदारियों में इसकी गणना की जाती है। जैसे बॉन्ड के मैच्योर होने पर वापस किया जाने वाला पैसा, लघु बचत योजनाओं के पूरा होने पर वापस किया जाने वाला पैसा, इंदिरा विकास पत्र, किसान विकास पत्र, इन सब के मैच्योर होने पर जिस वित्तीय वर्ष में पैसा वापस किया जाएगा उसे उस साल के पूंजीगत व्यय में दिखाया जाएगा। तो ये रहा हमारा पूंजीगत व्यय। अब बात करते हैं राजकोषीय घाटे की। राजकोषीय, ठीक, मौद्रीकृत घाटे की, प्राथमिक घाटे की, इन सब की बात करते हैं। आइए एक चीज समझाता हूं। अब आइए चलते हैं अपने राजकोष की ओर। राजकोष में हमने क्या कहा था? राजकोष में हमने बताया, मेरे साथ साथ बताइए, राजस्व खाता है और फिर क्या है? अच्छा, मैं तो भूल ही जाता हूं कि ये रिकॉर्डेड है। अच्छा, मैं भूल जाता हूं कि एक रिकॉर्डेड है। मेरे विद्यार्थी, मेरे आप लोगों ने इतना मुझे प्यार दिया है कि रोम रोम में बस गए हैं, तो ऐसा फील होता है कि सामने बैठे हुए। तो चलो, जब ये वीडियो सुनना तो मेरे साथ साथ दोहराना। तो राजकोष में क्या आता है? राजस्व खाता। और दूसरा क्या आता है? पूंजीगत खाता। दूसरा क्या आता है? पूंजीगत खाता, पूंजीगत खाता, ठीक, रेवेन्यू अकाउंट और कैपिटल अकाउंट। अब राजस्व खाते में हमने क्या बताया था? दो होता है, राजस्व प्राप्तियां, राजस्व प्राप्तियां और राजस्व व्यय, और राजस्व व्यय। वहीं पूंजीगत खाता में क्या होता है? पूंजीगत प्राप्तियां, पूंजीगत प्राप्तियां और दूसरा होता है पूंजीगत व्यय, पूंजीगत व्यय। ठीक, अब समझना, यही है। अब यहां एक बात पर ध्यान दो आप सारे लोग, देखिए प्राप्तियां मतलब पैसा प्राप्त हो रहा है, व्यय मतलब पैसा खर्च हो रहा है। अगर हम कहें कि सरकार को पैसा कहां कहां से प्राप्त हो रहा है, एक अपना गणित लगाते हैं, तो आपको देखिए राजस्व प्राप्तियों से पैसा प्राप्त हो रहा है, यहां से है कि नहीं। और अगर हम कहें कि सरकार का पैसा कहां कहां से खर्च हो रहा है, तो आप कह सकते हैं कि एक राजस्व व्यय है, एक पूंजीगत व्यय, यानी यहां यहां से पैसा खर्च हो रहा है। समझ देख लो, राजस्व प्राप्तियां हैं और पूंजीगत प्राप्तियां हैं, राजस्व व्यय है और पूंजीगत व्यय है। यानी सरकार के आय को एक तरफ रख दे और व्यय को एक तरफ रख दे, तो राजस्व प्राप्तियां और पूंजीगत प्राप्तियां दोनों मिलाकर सरकार की प्राप्तियां बन जाएगी, राजस्व व्यय और पूंजीगत व्यय दोनों मिलाकर सरकार के व्यय बन जाएंगे। तो ऐसे राजकोष का एक हिसाब रख लेते हैं, राजकोष का एक और हिसाब रख लेते हैं। एक तरफ कर देते हैं प्राप्तियां, एक तरफ कर देते हैं प्राप्तियां यानी प्राप्त हुआ पैसा, और दूसरी तरफ कर देते हैं व्यय। व्यय प्राप्तियों में हम देखते हैं दो प्रकार की प्राप्तियां हैं, एक राजस्व प्राप्तियां, एक राजस्व प्राप्तियां, ठीक, और दूसरा है पूंजीगत प्राप्तियां, पूंजीगत प्राप्तियां, ठीक, ये दोनों प्राप्तियां हैं। व्यय में हमको देखते हैं दो प्रकार का व्यय है, एक राजस्व व्यय, एक राजस्व व्यय और दूसरा पूंजीगत व्यय। दूसरा क्या है? पूंजीगत व्यय। यह दो प्रकार के व्यय, यही ना है भाई। खर्च को एक तरफ कर दिया, व्यय को एक तरफ कर दिया। अब मान लीजिए व्यय अधिक हो, व्यय अधिक हो किसकी? प्राप्तियों की तुलना में, यानी अगर प्राप्तियां कम हो और खर्चे अधिक हों तो राजकोष फायदे में रहेगा, घाटे में रहेगा? राजकोष घाटे में चला जाएगा, और इसी को कहते हैं राजकोषीय घाटा। आप मान लीजिए आईएएस बने और वित्त सचिव हो गए, सरकार का जब हिसाब किताब रखेंगे तो आप कहेंगे कि सर ये देखो हमारी जितनी प्राप्तियां हैं उससे ज्यादा खर्च हो गए, राजकोष तो घाटे में जाने लगा, खजाना घाटे में जाने लगा। भैया जितना कमाओगे उससे अधिक खर्च करोगे तो घाटा होगा ही।
यानी जब व्यय अधिक हैं प्राप्तियों की तुलना में तो राजकोष घाटे में जाने लगा है, इसी को कहते हैं राजकोषीय घाटा। तुरंत समझ गए ना? ठीक, तो देखिए उन्नीस सौ संतानवे अंठानवे के बजट से यह अवधारणा आई और कहा गया कि सरकार द्वारा अर्जित कुल पैसा तथा सरकार द्वारा खर्च किए गए पैसे का अंतर ही राजकोषीय घाटा है। राजकोषीय घाटा यह बताता है कि सरकार के खर्चे यानी व्यय सरकार की आय से ज्यादा हैं। हम राज, राजकोषीय प्राप्तियों को और पूंजीगत प्राप्तियों को ठीक एक जगह करते हैं, राजकोषीय व्यय को पूंजीगत व्यय को एक जगह करते हैं। हमको दिखता है कि ये दोनों व्यय अधिक हैं तो राजकोषीय घाटे की स्थिति आ चुकी है। ठीक, तो जब सरकार के खर्चे से सरकार के व्यय अधिक हो जाएं तो इसे राजकोषीय घाटा कहते हैं। राजकोषीय घाटा की सिंपल और सीधी सी परिभाषा है कि जब सरकार के ठीक प्राप्तियों से सरकार के खर्चे अधिक हो जाएं तो राजकोष घाटे में चला जाता है और इस स्थिति को क्या कहते हैं? राजकोषीय घाटा कहते हैं। अब ने दूसरा शब्द है मौद्रीकृत घाटा। ये क्या है? याद रखिएगा, कहते हैं कि सरकार अपने राजकोषीय घाटे के जिस हिस्से की भरपाई करेंसी प्रिंट करके करती है उसे मौद्रीकृत घाटा कहते हैं। मान लीजिए, ऐसे समझाता हूं, मान लीजिए ये गवर्नमेंट है, मान लीजिए ये गवर्नमेंट है, ठीक, गवर्नमेंट का कुल राजकोषीय घाटा है सौ रुपए का। गवर्नमेंट का कुल राजकोषीय घाटा है सौ रुपए का, सौ रुपए का। अब घाटे की भरपाई कैसे करेगी? तो सरकार क्या करती है, कुछ विदेशों से उधार लेती है, थोड़ा थोड़ा कुछ विदेशों से उधार लेती है, बहुत थोड़ा सा, थोड़ा सा, ज्यादा नहीं, थोड़ा सा देश के भीतर उधार लेती है, देश के भीतर से उधार लेती है, ठीक, और कुछ हिस्सा करेंसी प्रिंट कर लेती है, ठीक, नए नोट छाप लेती है, ठीक, करेंसी प्रिंट कर लेती है, करेंसी प्रिंटिंग करती है। यही काम करती है सरकार।
तो कहा जाता है सरकार अपने घाटे के जिस हिस्से की भरपाई करेंसी प्रिंटिंग से करती है उसे मौद्रीकृत घाटा कहते हैं। उसे क्या कहते हैं? मौद्रीकृत घाटा कहते हैं। उसे मौद्रीकृत घाटा कहते हैं। अब जैसे सपोज that, मान लीजिए सरकार का राजकोषीय घाटा मान लीजिए सौ रुपए का है, ठीक, तो तीस रुपए सरकार ने विदेश से उधारी ले लिया, बीस रुपया देश के भीतर से उधारी ले लिया, यानी पचास रुपए का घाटा तो भर लिया, शेष पचास रुपए का करेंसी प्रिंट कर लिया, तो यह पचास रुपया उस साल का मौद्रीकृत घाटा कहलाएगा। समझना, यानी राजकोषीय घाटे के जिस हिस्से की भरपाई नोट छाप के करती है, मान लीजिए पचास रुपए की भरपाई उसने नोट छाप के कर ली। अब मान लीजिए किसी साल सरकार का राजकोषीय घाटा एक लाख करोड़ का हो, तो तीस परसेंट विदेश से उधार ले लिया, यानी तीस हजार करोड़, तीस हजार करोड़ सरकार ने विदेश से उधार ले लिया। बीस रुपया यानी मान लीजिए बीस हजार करोड़ सरकार ने देश के भीतर से उधार लिया। अब पचास रुपया यानी मान लीजिए पचा, पचास परसेंट यानी अब एक लाख करोड़ का घाटा है, तीस परसेंट यानी तीस हजार करोड़ तो विदेश से उधार मांग के ले आए, बीस परसेंट यानी बीस हजार करोड़ देश के भीतर से उधार मांग के ले आए, बचा पचास करोड़ रुपया। तो पचास करोड़ रुपए की इन्होंने क्या कर लिया, पचास करोड़, पचास हजार करोड़ की इन्होंने क्या कर लिया, अब इन्होंने पचास हजार करोड़ का ठीक क्या कर लिया, करेंसी प्रिंट कर ली। तो जी राजकोषीय घाटा कितना था, एक लाख करोड़, कितने हिस्से की भरपाई करेंसी प्रिंट करके कर रही है, तो पचास हजार करोड़ की भरपाई करेंसी प्रिंट कर कर रही है। तो ये उस साल का जो मौद्रीकृत घाटा हो जाएगा वह कितना हो जाएगा, वह हो जाएगा पचास हजार करोड़। उस साल का जो मौद्रीकृत घाटा हो जाएगा वह कितना हो जाएगा, पचास हजार करोड़। यानी सरकार अपने राजकोषीय घाटे के जिस हिस्से की भरपाई करेंसी प्रिंटिंग करके करती है उसे मौद्रीकृत घाटा कहते हैं। जिस हिस्से की भरपाई करेंसी प्रिंट करके करती है उसे मौद्रीकृत घाटा कहते हैं, उसे डेफिसिट मोनेटाइजेशन कहते हैं। अब इसकी प्रक्रिया क्या है, होता क्या है कि मान लीजिए, परिभाषा समझ गए। अब होता क्या है कि सरकार को घाटा है, लेकिन वो बैंक के पास, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन के पास, फाइनेंशियल मार्केट्स में अपने घाटे की भरपाई के लिए बहुत अधिक उधार मांगने नहीं जाएगी। ठीक, सरकार सीधे आरबीआई के पास आती है, कहती है हमें न्यू करेंसी प्रिंट करके दीजिए।
क्या कहती है? हमें न्यू करेंसी प्रिंट करके दीजिए। इसको ऐसे समझाते हैं, इस पर नहीं समझा, समझ में आओ। ठीक, मान लीजिए यह सरकार है, यह है सरकार, ठीक, यह है सरकार, यह है सरकार और ये है आरबीआई। भाई सरकार आरबीआई, ठीक। तो सरकार आरबीआई से कहती है कि हमें राजकोषीय घाटे की भरपाई करनी है, हमें न्यू करेंसी प्रिंट करके दीजिए। क्या दीजिए? न्यू करेंसी प्रिंट करके दीजिए, नई नोट छाप करके दीजिए। क्या दीजिए? न्यू करेंसी प्रिंट करके दीजिए। क्या कीजिए? न्यू करेंसी प्रिंट करके दीजिए। तो गवर्नमेंट ने आरबीआई को क्या दिया? न्यू करेंसी प्रिंट करके दे दिया। सॉरी, गवर्नमेंट ने कहा आरबीआई से हमें न्यू करेंसी प्रिंट करके दीजिए। आरबीआई कहती है कि हम आपको न्यू करेंसी प्रिंट करके देंगे, लेकिन ऐसे थोड़ा देंगे, हम आपको यह करेंसी उधार के रूप में देंगे। किस रूप में देंगे? उधार के रूप में देंगे। यह करेंसी उधार के रूप में देंगे। यानी किस रूप में देंगे? यह करेंसी उधार के रूप में देंगे। समझिएगा बात। यानी सरकार आरबीआई से कह रहे हमें नोट छाप के दो, आरबीआई कह रहा है ना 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 ना, ऐसे ना देंगे, हम उधार के रूप में देंगे। यानी हम आपको जो नई नोट, नोट छाप के देंगे वह आप पर हमारे द्वारा चढ़ी गई उधारी होती है। तो सरकार कहती है ठीक है भाई, उधारी एक रूप में दो। तो आरबीआई कहती है उधारी की शर्त है, आप हमारे पास जितनी नोट छपवानी हो उतने की गवर्नमेंट सिक्योरिटीज गिरवी रखिए। उतने की क्या रखिए? गवर्नमेंट सिक्योरिटीज गिरवी रखिए। हम डेफिसिट मोनेटाइजेशन की प्रोसेस समझा रहे हैं। तो होता क्या है कि सरकार प्रतिभूतियां आरबीआई के पास गिरवी रख देती है, फिर आरबीआई न्यू करेंसी प्रिंट करती है और इसे उधार के रूप में सरकार को दे देती है। जितने की नोट छपवाई है वही उस साल का मौद्रीकृत घाटा हो जाएगा। पचास हजार की करोड़ की छपवाई है तो पचास हजार मौद्रीकृत घाटा हो जाएगा, तीस हजार करोड़ छपवाई है तीस हजार मौद्रीकृत घाटा हो जाएगा, बीस हजार करोड़ छपवाई है बीस हजार मौद्रीकृत घाटा, जितने का छपवाए हैं वही मौद्रीकृत घाटा हो जाएगा। यह है मौद्रीकृत घाटा। अब एक शब्द आता है प्राथमिक घाटा। प्राथमिक घाटा देखो होता क्या है, सरकार का हो गया है राजस्व राजकोषीय घाटा, राजकोषीय घाटा, ठीक।
राजकोषीय घाटा कब हुआ है? जब खर्चे अधिक है। अब जो सरकार राजकोषीय घाटा बताएगी, सारा विपक्ष वाले सरकार के एकदम मुंह मुंह पर आकर बोलेंगे बहुत खराब सरकार है, इतना राजकोषीय घाटा कर दिया, इतना राजकोषीय घाटा कर दिया, आपको ठीक नहीं, आपको वित्त की समझ नहीं, आप मूंगफली बेचिए, ऐसे ऐसे कहने लगते हैं। तो सरकार कहती है देखिए भैया, हमारा मूल्यांकन सिर्फ राजकोषीय घाटे से मत कीजिए, क्योंकि राजकोषीय घाटा तब हुआ है जब हमारे खर्च अधिक हैं, जब हमारे व्यय अधिक है, और इस व्यय में वह ब्याज का भुगतान भी शामिल है, वह ब्याज का भुगतान भी शामिल है, वह ब्याज का भुगतान भी शामिल है जिसे पिछले वर्षों में, जिसे पिछले वर्षों में कर्ज के रूप में लिया गया था। कर या यूं कहिए कि कहती है सरकार, कहती है कि हमारे खर्च अधिक है तभी राजकोषीय घाटा हो रहा है, लेकिन सरकार कह रही है सारे खर्च के लिए हम ही जिम्मेदार नहीं है, यह इसी साल का खर्च नहीं है। सरकार कहती है हमारे इस व्यय में ब्याज का भुगतान भी शामिल है, ब्याज का भुगतान भी शामिल है। और कौन सा ब्याज का भुगतान? जिसे पिछले वित्तीय वर्षों में जो कर्ज लिया गया था, पिछले वित्तीय वर्षों में, पिछले वित्तीय वर्षों में जो कर्ज लिया गया था, जो कर्ज लिया गया था, पिछले वित्तीय वर्षों में जो कर्ज लिया गया था, ठीक, पिछले वित्तीय वर्षों में जो कर्ज लिया गया था उसका हर साल हमें ब्याज देना पड़ता है, और जो ब्याज हमें देना पड़ता है, ठीक, वह जो ब्याज का भुगतान है वह भी हमारे खर्चे में शामिल है। यानी मान लीजिए इस साल हमारा राजकोषीय घाटा अगर एक हजार करोड़ का है तो इसमें सौ करोड़ रुपया तो हम वो ब्याज का भुगतान कर रहे हैं जो पिछले साल हमने कर्ज लिया था, पिछले वर्षों में कर्ज लिया था, यानी सारा ब्याज इस साल का नहीं है। तो सरकार कहती है देखिए जितना भी राजकोषीय घाटा आया है इसमें से वह पैसा घटा दीजिए जो हम ब्याज भुगतान किए, जो हम ब्याज भुगतान किए, जो हम ब्याज भुगतान किए, यानी राजकोषीय घाटे में से वह पैसा घटा दीजिए जिसे हम ब्याज भुगतान किए, और राजकोषीय घाटे में से ब्याज भुगतान का पैसा घटाने के बाद जो बचे वही प्राथमिक घाटा है, वही प्राथमिक घाटा है। यानी फार्मूला क्या हो गया? फार्मूला हुआ प्राथमिक घाटा, फार्मूला हुआ प्राथमिक घाटा बराबर राजकोषीय घाटा, राजकोषीय घाटा, ठीक, माइनस ब्याज भुगतान, ब्याज भुगतान का पैसा, ठीक। अब अगर राजकोषीय घाटा मान लीजिए सौ रुपये का है, पच्चीस रुपया ब्याज भुगतान के रूप में किया गया, तो इस पच्चीस को घटा दीजिए तो बचेगा कितना? इस पच्चीस को घटाने के बाद पचहत्तर रुपया बचेगा, तो यही पचहत्तर रुपया उस साल का क्या हो जाएगा? प्राथमिक घाटा हो जाएगा। यही पचहत्तर रुपया उस साल का क्या हो जाएगा? प्राथमिक घाटा हो जाएगा। यानी राजकोषीय घाटे में से ब्याज भुगतान का पैसा घटाने के बाद जो कुछ भी बचता है उसे प्राथमिक घाटा कहते हैं। समझ में आ गई बात? बताया जाए। बस इतनी सी बात। अब एक आखिरी बात जिसे कहते हैं, ठीक, एफआरबीएम एक्ट 2008, इसका सॉरी एफआरबीएम एक्ट 2003, जिसका पूरा नाम है, हिंदी में है राजकोषीय जवाबदेही और बजट प्रबंधन अधिनियम 2003। देखो 2000 तक आते आते सरकार के स्तर पर यह सहमति बन गई कि हमें अपने राजस्व घाटे और राजकोषीय घाटे को कंट्रोल में रखना होगा। फिर सरकार के अंदर यह भी बात चली कि सिर्फ कहने से कंट्रोल नहीं होगा, क्यों न हम एक कानूनी ढांचा तैयार कर दें, क्यों न हम एक क्या कर दें, कानूनी ढांचा तैयार कर दें, एक कानून ला दें और उस कानून के माध्यम से हम राजस्व घाटे और राजकोषीय घाटे दोनों को कंट्रोल करें। तो 2003 में एक कानून लाया गया जिसे कहा गया एफआरबीएम एक्ट 2003। कहा गया कि यह एफआरबीएम एक्ट 2003 एक ऐसे कानून के रूप में काम करेगा जिसके माध्यम से केंद्र और राज्य की सरकारें अपने राजकोषीय घाटे और राजस्व घाटे को तेजी से नियंत्रित करेंगे। एफआरबीएम एक्ट जब 2003 लाया गया तो लक्ष्य रखा गया 2008 का और कहा गया कि 2008 तक राजकोषीय घाटे का हम लक्ष्य रख देते हैं कि चाहे केंद्र की सरकार हो वह राजकोषीय घाटे को जीडीपी के तीन परसेंट तक रखेगी और राज्य की सरकारें भी अपने राजकोषीय घाटे को जीडीपी के तीन परसेंट तक रखेंगी। यानी जितनी जीडीपी होगी आपका राजकोषीय घाटा उसके तीन परसेंट ही होना चाहिए। अगर सौ रुपए की जीडीपी है तो राजकोषीय घाटा उसका तीन परसेंट यानी तीन रुपया। अगर दो सौ रुपए की जीडीपी हो तो राजकोषीय घाटा उसका तीन परसेंट यानी छह रुपये। यानी जितनी आपकी जीडीपी होगी, आपका राजकोषीय घाटा चाहे सरकार केंद्र की हो या राज्य की हो, उसके तीन परसेंट ही होगा। एक बात तो यह कह दी गई। दूसरी बात कही गई राजस्व घाटे की। कहा गया कि 2008 तक चाहे केंद्र हो या राज्य हो, सरकारें अपने राजस्व घाटे को खत्म कर लेंगी और उसे जीरो परसेंट पर ला देंगी। यह बात कही गई एफआरबीएम एक्ट 2003 में। अर्थात कुल मिला जुला करके एफआरबीएम एक्ट 2003 जब लाया गया तो यह बात तय की कर दी गई, लक्ष्य रखा गया 2008 तक का, और यह कहा गया कि राजकोषीय घाटे को जीडीपी के तीन परसेंट पर लाएंगे और राजस्व घाटे को हम जीडीपी के जीरो परसेंट पर ले आएंगे, यानी राजस्व घाटे को जीरो कर देंगे। ठीक, लेकिन केंद्र सरकार इन लक्ष्यों को प्राप्त नहीं कर पाई। केंद्र सरकार इन लक्ष्यों को प्राप्त नहीं कर पाई। हाँ, यह सच है कि भारत के कुछ राज्यों ने कुछ राज्यों ने इन्हें प्राप्त किया, लेकिन केंद्र सरकार इन लक्ष्यों को प्राप्त नहीं कर पाई। उसकी वजह थी 2007 में अमेरिका में आई आर्थिक मंदी। अमेरिका की मंदी ने पूरे यूरोप समेत भारत को प्रभावित करना शुरू कर दिया। उस मंदी से निपटने के लिए भारत सरकार ने अपना लोक व्यय, पब्लिक एक्सपेंडिचर बढ़ा दिया, अपने खर्चे बढ़ा दिए। अब सरकार जब खुद ही खर्चे बढ़ाने लगेगी तो घाटा बढ़ेगा, घाटा कम कहाँ होगा। यानी 2008 आठ तक आते आते यह लक्ष्य प्राप्त नहीं हो सका और आठ क्या उसके बाद भी प्राप्त नहीं हो पाया। साल 2012 था, 11-12 था, केंद्र सरकार संसद में एक एक्ट लेकर आई और उसने कहा कि हम एफआरबीएम एक्ट में संशोधन करेंगे। और केंद्र सरकार एक नया कॉन्सेप्ट लेकर आई जिसे प्रभावी राजस्व घाटा कहा गया, इफेक्टिव रेवेन्यू डेफिसिट कहा गया। सरकार ने कहा कि हमारा मूल्यांकन, ये कहानी अभी थोड़ी देर पहले बताए है, सरकार ने कहा कि हम हमारा मूल्यांकन आप राजस्व घाटे पर मत कीजिए, हमारा मूल्यांकन अब प्रभावी राजस्व घाटे पर कीजिए। यानी सरकार ने कहा कि अब हम राजस्व घाटे की बात नहीं करेंगे, अब हम प्रभावी राजस्व घाटे की बात करेंगे। और सरकार ने लक्ष्य रखा कि 2015 तक हम प्रभावी राजस्व घाटे को जीरो परसेंट तक लाएंगे। अभी थोड़ी देर पहले हमने प्रभावी राजस्व घाटा समझाया, यहां नहीं समझा रहा। सरकार ने लक्ष्य रखा कि हम प्रभावी राजस्व घाटे को जीरो परसेंट पर लाएंगे 2015 तक, लेकिन यह भी लक्ष्य प्राप्त नहीं हो पाया। जब यह भी लक्ष्य प्राप्त नहीं हो पाया, ठीक, तो 2016 में वित्त मंत्री थे अरुण जेटली। अरुण जेटली ने एनके सिंह समीक्षा समिति का गठन किया 2016 में। इसके सदस्य बनाए गए उर्जित पटेल, जो आरबीआई के गवर्नर भी रहे, अरविंद सुब्रमण्यम जो प्रधानमंत्री के आर्थिक सलाहकार थे, इन दोनों को मेंबर बनाया गया एनके सिंह समीक्षा समिति का।
आप कहोगे कि अरुण जेटली इस एनके सिंह समीक्षा समिति का गठन क्यों कर रहे थे? दर, दरअसल वित्त मंत्री अरुण जेटली यह महसूस कर रहे थे कि एफआरबीएम एक्ट बहुत सख्ती से राजकोषीय घाटे को नियंत्रित करना चाह रहा है और जब कोई वैश्विक वित्तीय संकट या राष्ट्रीय आर्थिक संकट आता है तो संकट के दौरान यह संभव नहीं है कि सरकारें सब कुछ भूल करके एफआरबीएम एक्ट के लक्ष्यों को प्राप्त करने में लग जाए। इसलिए वित्त मंत्री एफआरबीएम को लचीला बनाना चाहते थे, इस कानून को लचीला बनाना चाहते थे, इसलिए एनके सिंह समीक्षा पैनल का उन्होंने गठन किया। इस एलके सिंह समीक्षा पैनल ने अपनी रिपोर्ट भी दी, उस रिपोर्ट को सरकार ने मान भी लिया। एनके सिंह समीक्षा पैनल ने कहा कि हम एफआरबीएम एक्ट को थोड़ा लचीला बना रहे हैं और इसमें एक और क्लास जोड़ दे रहे हैं, यानी कुछ कानून और जोड़ दे रहे हैं। एनके सिंह समीक्षा पैनल ने कहा कि हम ट्रिगर तंत्र और बचाव खंड नाम का एक कानून जोड़ रहे हैं, यानी हम एक नया क्लास जोड़ रहे हैं जिन्हें कहा जाएगा ट्रिगर तंत्र और बचाव खंड। तो इसमें ट्रिगर तंत्र क्या है और बचाव खंड क्या है? एनके सिंह समीक्षा पैनल ने कहा कि यदि कभी देश में युद्ध हो या प्राकृतिक आपदा हो, कभी देश में कृषि संकट हो, या कभी देश में जीडीपी में तेजी से किसी भी कारण से गिरावट आ रही हो, या देश की अर्थव्यवस्था में संरचनात्मक सुधार किए गए हों और इस कारण अर्थव्यवस्था को झटके लगे हों, इन परिस्थितियों को एनके सिंह समीक्षा पैनल ने ट्रिगर परिस्थितियां कहा। कहा कि ये वो स्थितियां हैं जो जिसे हम क्या कह रहे हैं, ट्रिगर परिस्थितियां कह रहे हैं। एनके सिंह समीक्षा पैनल ने कहा कि इन परिस्थितियों यानी इन ट्रिगर परिस्थितियों के दौरान सरकार बचाव खंड का प्रयोग करेगी। यानी इन परिस्थितियों को क्या कहा गया, ट्रिगर परिस्थितियां कहा गया। कहा गया कि इन परिस्थितियों के दौरान सरकार बचाव खंड का प्रयोग करेगी। और बचाव खंड का मतलब क्या है? बचाव खंड का मतलब है कि सरकार अपने राजकोषीय घाटे को जीडीपी के 0.5% तक बढ़ा सकती है। यानी राजकोषीय घाटे का जो लक्ष्य था वो 3% ही था। कहा एनके सिंह समीक्षा पैनल ने अपनी सिफारिश में कि यदि ये ट्रिगर परिस्थितियां आए तो सरकार अपने राजकोषीय घाटे को 3.5% तक ले जा सकती है। यानी जितना भी राजकोषीय घाटा चल रहा हो पिछले वित्तीय वर्षों में, उसमें 0.5% की वृद्धि कर सकती है। इसे ही ट्रिगर तंत्र और बचाव खंड कहा गया। इत्तेफाक देखिए, बनते ही इस कानून का उपयोग भी हो गया। सरकार ने अब तक दो बार कोविड के दौरान जब सॉरी सरकार ने अब तक दो बार 2019 और 20 के बजट में और साथ ही साथ 2020 और 2021 के बजट में ठीक इस ट्रिगर तंत्र और बचाव खंड का इस्तेमाल किया। यानी इन परिस्थितियों का इस्तेमाल सरकार ने 2019-20 के बजट में और 2020-21 के बजट में किया। तो यही है ट्रिगर तंत्र और बचाव खंड, और यही है कुल मिला जुला करके एफआरबीएम, यही है कुल मिला जुला करके राजकोषीय नीति। तो बात की थी हमने उजाले से, बात की थी हमने रोशनी से कि जलाओ दिए पर रहे ध्यान इतना, अंधेरा धरा पर कहीं रह न जाए। तो ये जो पढ़ाई है, जो लिखाई है, जो यूट्यूब पर हम मेहनत कर रहे हैं, आप पढ़ रहे हैं, यह उस दिए में तेल की तरह है। तेल जितना रहेगा रोशनी उतनी ही तेज होगी। और अपने श्रम का तेल इतना डाल देना है कि एक शायर ने कहा कि अब हवाएं ही करेंगी रोशनी का फैसला, जिस दिए में जान होगी वो दिया रह जाएगा। तो मैं अपने हर विद्यार्थी से चाहूंगा कि यात्रा दिए से शुरू करे और बन जाए सूरज। तो इस दिवाली आपको सूरज बनने की ढेर सारी शुभकामनाएं, ढेर सारी बधाइयां, ढेर सारा आशीर्वाद। आपका हमेशा जिंदाबाद हो, जिंदाबाद हो, जिंदाबाद हो। नमस्कार, जय हिंद।